Hello friends, I am Doctor Pankaj और आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि MD और MS करने के बाद डॉक्टर्स की सैलरी कितनी होती है। तो देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर अगर आप लोग जाएंगे तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट हैं जिनमें कि आपके लिए बहुत सारे यूजफुल वीडियोज़ आपको मिल सकते हैं। इसके अलावा हमारा एक फेसबुक ग्रुप भी है जो कि NEET UG GURU के नाम से है और आप चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं for latest information and MCQs. तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जब आप MD या MS की डिग्री करते हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन बोलते हैं, पीजी या पोस्ट ग्रेजुएशन। तो MBBS के बाद MD या MS की डिग्री होती है जो कि लगभग तीन साल की होती है। तो ये जो तीन साल होते हैं ना, इसमें आपको पैसा तो मिलता है पर उस पैसे को सैलरी नहीं बोला जाता है, उस पैसे को हम लोग बोलते हैं स्टाइपेंड। और जनरली ये जो स्टाइपेंड होता है ना, ये टैक्सेबल नहीं होता। कुछ कुछ स्टेट हैं जहाँ पे टैक्सेबल होता है पर काफ़ी जगहों पे टैक्सेबल नहीं होता है। इसका मतलब इस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना है। ओके, तो भाई अब ये स्टाइपेंड होता कितना है? तो देखिए, ये ना अलग अलग होता है, हर स्टेट में अलग अलग होता है और कुछ हर कॉलेज में भी अलग अलग हो सकता है। पर जनरली स्टेट के, एक स्टेट के सभी कॉलेजेस के अंदर ऑलमोस्ट सेम होता है। जैसे कि यूपी के बाद, अगर यूपी की बात करूं तो जो स्टाइपेंड केजीएमसी में मिलेगा वही कानपुर में होगा, वही आगरा में, एंड सो ऑन। पर स्टेट में वेरी कर सकता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो मेरे ख्याल से जब जितना नॉलेज मुझे आज से तीन चार साल पहले आसाम में शायद स्टाइपेंड काफ़ी कम था, मेरे ख्याल से अट्ठाईस हज़ार या thirty thirty three thousand per month था, कुछ ऐसा ही था, ठीक है। और एम्स में जो था, एम्स में stipend I think ninety thousand per month था और अब हो सकता है एक लाख हो गया हो, पर ये जनरली ना वेरी करता है। तो ये तीस हज़ार रुपये पर मंथ से लेके एक लाख रुपए पर मंथ तक हो सकता है, depending on college and state. Okay, पर एक बात पक्की है कि जब आप MD या MS करते हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं तो उस दौरान आपको घर से पैसे मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको ये जो पैसा मिलेगा पर मंथ ये काफ़ी इनफ होता है, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। नेक्स्ट, अब भाई देखिए, आपकी MD या MS तो आपने पास कर ली, मतलब कि तीन साल के बाद आपको डिग्री मिल गई। अब आगे क्या होगा? तो जनरली होता क्या है कि ज़्यादातर लोग MD MS करने के बाद एस आर शिप ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। अब एस आर का मतलब क्या होता है? एस आर का मतलब होता है सीनियर रेजिडेंट। ओके, तो एस आर शिप कहाँ ज्वाइन करते हैं? तो या तो वो आप गवर्नमेंट या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और एस आर शिप होती कितने साल की है? तो एस आर शिप तीन साल की होती है, मतलब कि पीजी पास करने के बाद आप तीन साल की एस आर शिप कर सकते हैं। अब एक चीज़ है कि भी एस आर शिप में सिलेक्शन कैसे होता है, तो सिलेक्शन का सिंपल क्राइटेरिया है, ज़्यादातर जगहों पे एस आर शिप के लिए इंटरव्यू होता है, तो उस इंटरव्यू को देने के बाद आपको मिल जाती है। और ऐसा नहीं है कि इसमें जॉब नहीं मिलती, अगर हो सकता है एक मेडिकल कॉलेज में नहीं मिली पर दूसरे में मिल जाएगी, कहीं ना कहीं आपको किसी मेडिकल कॉलेज या किसी हॉस्पिटल में तो जॉब एस आर शिप मिल ही जाती है। ओके, अब बात आती है कि भाई एसआर की सैलरी कितनी होती है। तो जो एसआर होता है उसकी सैलरी वेरी करती है, ठीक है। वो लगभग एक लाख रुपए पर मंथ से लेके one point two lakh rupees per month तक हो सकती है, depending on state and institution, ठीक है, कि आप किस स्टेट में काम कर रहे हैं और आप उस स्टेट के किस कॉलेज में काम कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर बोलूँ तो अगर बिहार की बात की जाए तो बिहार में एसआर की सैलरी लगभग seven sixty seven thousand per month है। ओके, ये काफ़ी कम है, पर बिहार में बाहर प्रैक्टिस करके एसआर और कमा लेता है, पर है सिक्सटी सेवन थाउजेंड। वहीं अगर मैं बात करूँ यूपी की या दिल्ली की तो वहाँ पे सैलरी लगभग one lakh rupees per month के आसपास है, और दिल्ली में तो I think मेरे ख्याल से one point two lakh per month है एसआर की सैलरी। तो ये जगह के हिसाब से, स्टेट के हिसाब से बदलती है एसआर की सैलरी, पर जनरली मोटा मोटी देखा जाए तो एक लाख से लेके one point two lakh per month तक तो रहती ही है। ओके, अब एक इंपॉर्टेंट बात है कि क्या एसआरशिप में आपकी सैलरी हमेशा ही एक लाख रहने वाली है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक्सपीरियंस के साथ और टाइम के साथ, ठीक है, आपकी सैलरी बढ़ जाती है। कैसे बढ़ती है भाई? सपोज करो आपने बिहार में ज्वाइन किया था जहाँ पे आपको sixty seven thousand per month मिल रहा था। अब आपने बिहार में एक साल काम कर लिया, ठीक है, तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस हो गया। तो अब आप क्या कर सकते हैं, आप बिहार से रिज़ाइन कर दो, किसी और स्टेट में ज्वाइन कर लो, जैसे कि दिल्ली में जाके ज्वाइन कर लो। तो एक तो आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस भी है, ठीक है, ऊपर से आप अब जगह भी चेंज कर रहे हो। तो जनरली अगर आप प्राइवेट में ज्वाइन करोगे ना, तो प्राइवेट में अगर एक या डेढ़ साल का एक्सपीरियंस है ना, तो आपको आराम से 1.2 या 1.25 लाख रुपीस पर मंथ आराम से मिल जाएगा, ठीक है। और वो डिपेंड करता है, वो आपको इंस्टीट्यूशन में जाके वहाँ के एचआर में जाके थोड़ी बार्गेनिंग करनी पड़ती है, उसके बाद ये हो जाता है। हाँ, पर एक बात है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में इस तरीके की बार्गेनिंग नहीं होती, वहाँ पे फिक्स सैलरी होती है, तो वो जिस जगह की जितनी है उतनी ही आपको मिलेगी, ठीक है। अब मैं ऐसे काफ़ी एसआर को जानता हूँ जो even two point lakh per month तक कमा रहे हैं, ठीक है। मेरे जानने वाले कुछ लोग हैं, कुछ लोग सोनीपत में हैं, कुछ लोग यूपी में हैं, जो कि क्या करते हैं ना, कुछ सीनियर डॉक्टर्स को ज्वाइन कर लेते हैं। एक्चुअली बहुत सारे सीनियर डॉक्टर्स होते हैं जिनके खुद के क्लिनिक होते हैं, जिनकी काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस चलती है, पर उनकी एज ज़्यादा हो चुकी होती है, तो वो यंग एसआर लोगों को अपने साथ रख लेते हैं और उनको two point five to three lakh rupees per month आराम से दे देते हैं। तो आप इस तरीके से भी पैसा कमा सकते हो, ठीक है। अब भाई एक बात आती है कि जब आप एसआरशिप ज्वाइन करते हो गवर्नमेंट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के अंदर, जैसे कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज या गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर, तो उसमें एक लिमिटेशन क्या होती है कि उसमें आप मल्टीपल हॉस्पिटल ज्वाइन नहीं कर सकते हो, ठीक है, और अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस भी नहीं ज्वाइन आप ज्वाइन नहीं कर सकते हो। मतलब कि अगर आप सरकारी अस्पताल में या सरकारी मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं तो आपको केवल उसी कॉलेज में काम करना होगा। हाँ, ये बात अलग है कि कुछ स्टेट में लोग इलीगली बाहर जाके बिना बताए चोरी छुपे काम कर लेते हैं, पर वो है नहीं लीगल। पर कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जैसे कि बिहार, बिहार में एसआर को सैलरी मिलती है sixty seven thousand rupees per month के हिसाब से, ठीक है। पर यहाँ पे लीगली एसआर को राइट है कि वो बाहर जाके किसी और हॉस्पिटल या प्राइवेट प्रैक्टिस अपनी कर सकता है, तो यहाँ पे लोग आराम से बाहर प्रैक्टिस करके भी और पैसे कमा लेते हैं। तो वो डिपेंड करता है स्टेट टू स्टेट, ओके।
और अगर आप एसआरशिप करते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट के अंदर, जैसे कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हो गया, जैसे कि शारदा हो गया ग्रेटर नोएडा में, सुभारती हो गया मेरठ में, ठीक है, या फिर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल है जैसे कि अपोलो हो गया, ठीक है, उसके बाद फोर्टिस हो गया, वहाँ पे क्या है कि अगर आप वहाँ पे ज्वाइन करते हो ना तो वहाँ पे आप ज्वाइन करके ना मल्टीपल हॉस्पिटल ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, और अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस भी चला सकते हो, ठीक है। जैसे मैं जब फोर्टिस में एसआर था, दिल्ली फोर्टिस में जब मैं एसआर था, तो मैं फोर्टिस में भी काम करता था और कभी-कभी बाहर जाके भी कुछ पेशेंट अपने आ-, आराम से देख लेता था, वो लीगली था, उससे फोर्टिस हॉस्पिटल को कोई भी इशू नहीं था, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। पर गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आप काम करते हैं तो आप इस तरीके से काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे ये आप लीगली बाउंड होते हो कि आप मेडिकल कॉलेज में ही काम करोगे। अब देखो एक और चीज़ होती है कि कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग MD या MS करके ही सेटिस्फाई हो जाते हैं। बट आजकल क्या है, आजकल ज़माना आ गया है सुपर स्पेशलाइजेशन का भी, मतलब MD और MS के बाद भी काफ़ी सारी डिग्री होती हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि जिनको उसमें इंटरेस्ट होता है ना, वो अपनी MD या MS कंप्लीट करने के बाद एसआरशिप के साथ ना इन चीज़ों की तैयारी में लग जाते हैं। मतलब कि वो लोग सुपर स्पेशलिटी की तैयारी करते हैं, जैसे D M, M C H, F N B, fellowship. तो ऐसे मेरे भी बहुत सारे दोस्त हैं जो कि एक्चुअली ऑर्थो में जो मेरा सब्जेक्ट है उसमें तो इतनी ज़रूरत नहीं है, सुपर स्पेशलाइजेशन उतना होता भी नहीं है, पर जो अदर ब्रांचेज हैं जैसे सर्जरी, मेडिसिन, इनमें डी एम एम सी एच की आवश्यकता आती है, तो काफ़ी लोग उसके साथ पढ़ते भी रहते हैं। तो आप एस आर शिप भी ज्वाइन कर लो, उसके बाद आप पढ़ते भी रहो, ठीक है। पर एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप MD MS अगर आप ज्वाइन कर, आप कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद चाहे आप किसी भी क्लिनिकल ब्रांच में करो, ठीक है, आप ई एन टी में करो, ऑप्था, मेडिसिन, सर्जरी, आप 1.5 लाख से लेके थ्री, थ्री लाख पर मंथ तक सैलरी कमा ही लेंगे आराम से, ठीक है। हो सकता है स्टार्टिंग में थोड़ी कम रहे, जैसे जब मैंने अपनी एस आर शिप शुरू की थी तो मेरी पहली salary one point, sorry, one lakh per month थी, ठीक है। पर जब मुझे एक्सपीरियंस होता गया तो उसमें बाद में मेरी सैलरी मुझे वन, मैं one point two five lakh per month तक भी कमाने लगा, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है विद एक्सपीरियंस, विद टाइम के साथ आप पैसे ज़्यादा कमाने लग जाते हो। पर एक बात पक्की है कि आप 1.5 से 3 लाख रुपए पर मंथ तो आराम से ही कमा लोगे, ओके, तो उसमें कोई डाउट नहीं है। तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thanks for watching my video.